हेलो दोस्तों, तो आज की हमारी कहानी है एक किताब पुचकू के लिए। तो शुरू करते हैं हम आज की कहानी। ये पुचकू एक लड़की का नाम है। पुचकू नहा लो, पुचकू अपना खाना ख़त्म करो। अब फिर क्या था, पुचकू कक्षा में जाओ, पुचकू बस में जाओ, पुचकू अपना होमवर्क पूरा करो। अब क्या हुआ, मगर पुचकू है कहाँ? पुचकू हमें कहीं दिखाई तो दे नहीं रही है। पुचकू व्यस्त है, उसके पास पढ़ने को किताब है। पुचकू हमेशा पढ़ती रहती है, घर पर, पाठशाला में, पार्क में, बिस्तर में भी। पन्ने के बाद पन्ना, एक किताब के बाद दूसरी किताब, एक के बाद एक, वह सारी किताबें पढ़कर ख़त्म कर चुकी है। अब क्या था, पर तुम हमेशा पढ़ती क्यों रहती हो पुचकू? बोल्टू बोला। इधर आओ ना, कार्टून देखते हैं, डोडला बोला। किताबें पढ़ने का तो मज़ा कुछ और ही है, पुचकू बोली। देखो यह जो गोला देखते हो और यह एक रेखा है, इसको थोड़ा दबाओ और उसको ज़रा खींचो, लो एक अक्षर बन गया। कुछ अक्षरों को साथ में रखो और एक शब्द बन गया। शब्द कभी पते की बात करते हैं, कहते हैं, कभी गुदगुदाते हैं, कभी दुख बांटते हैं, तो कभी आशा की रोशनी दिखाते हैं। शब्द एक दूसरे से जुड़कर वाक्य बनते हैं और वाक्यों से कहानी बन जाती है। कहानी पढ़ते ही आनन फानन में दूसरी दुनिया में चले जाते हैं। मगर आज पुचकू एक उलझन में थी। वह सारी किताबें पढ़ चुकी थी। पुस्तकालय की सारी किताबें जिन पर उसकी पहुंच थी, एक सिर से दूसरे सिर तक सब पढ़कर समाप्त कर चुकी थी वह। अब मैं क्या करूं, को और कोई किताब नहीं बची है पढ़ने को। पुचकू रोने आ गई। फिर क्या हुआ, मगर तभी वहाँ क्या है, पुचकू की नज़र ऊपर गई तो एक नहीं, दो नहीं, तीन खाने किताबों से भरे हुए थे। बहुत सी किताबें। पुचकू खुशी से झूम उठी। फिर मगर एक गड़बड़ थी, पुचकू तो छुटकी सी थी और पुस्तकों की अलमारी के वे खाने ऊंचे थे, उसकी पुस्तक के कहीं बाहर। अब वह पुचकू पुस्तकों तक कैसे पहुंच पाएगी, देखते हैं हम आगे। फिर क्या हुआ, क्या वह रस्सी का उपयोग करेगी या फिर माँ की साड़ी के सहारे ऊपर चढ़ जाए, और अगर वह कमरे में रखी कुर्सी और मेज़ों का उपयोग करे तो? पुचकू ने सोचा, अगर उसके पास एक जिराफ होता तो यह काम कितना आसान हो जाता, या कम से कम एक बंदर, या फिर दोनों। फिर देखते हैं उसने क्या करा। पुचकू को एक तरकीब सूझी। उसने बोल्टू और डोडला को मदद के लिए बुला लिया। चुपचाप बिना कोई आवाज़ करे सब एक के ऊपर एक चढ़ गए। बोल्टू, तू बड़ा भारी है, डोडला कुड़कुड़ाया। मैंने तुझसे कहा था ना कि वह आखिरी रसगुल्ला मत खा। यह मैं नहीं, बोल्टू फुसफुसाया, यह पुचकू है। पुचकू ने धीमे से कहा, श श, बस हो गया। तभी सब गड़बड़ हो गई। क्या गड़बड़ हो गई? गिर गई। आ, उसके चिल्लाने की आवाज़ आई।
अब क्या हुआ, क्या हो रहा है यहाँ? बहुत ही लंबी सी लाइब्रेरियन की आवाज़ गूंजी। उसने पुचकू को धीरे से नीचे उतारा। बोल्टू और डोडला नौ दो ग्यारह हो चुके थे। पुचकू ने लगभग हाथ में आई किताब की ओर दुखी होकर देखा। क्या मैं कुछ मदद करूं? लंबी लाइब्रेरियन ने कहा। अब देखते हैं क्या होता है। पुचकू ने रुआसी होकर कहा, मैं तो बस अलमारी पर चढ़ने की कोशिश कर रही थी क्योंकि मेरे पास पढ़ने के लिए किताबें नहीं बची हैं। तुमने मुझसे क्यों नहीं कहा? लंबी लाइब्रेरियन बोली, जब तक मैं यहाँ हूँ तुम्हें लाइब्रेरी पर चढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या मैं तुम्हें ऊपर उठाऊँ? पुचकू ने सर हिलाया। पुचकू किताबें चुनने लगी। मैं यह वाली लूँगी और यह और यह भी, और खुशी से बोली, धन्यवाद, वो वाली भी ले लो। जब मैं तुमसे छोटी थी तो मैं भी ये पढ़ा करती थी। आप भी कभी छोटी थी? पुचकू ने पूछा। बिल्कुल, तुमसे भी छोटी। फिर मैं बड़ी हुई, तुम भी हो जाओगी, मगर तब तक तुम्हें जिस भी किताब की ज़रूरत हो मुझसे मांग लिया करो, मैं तुम्हें ला कर दूँगी, ठीक है ना? आगे क्या हुआ देखते हैं। आगे, मगर क्या पुचकू ने सुना? जी नहीं, वह तो किताबों में रम गई। व्रत, रेखा, एक अक्षर और फिर दूसरा, एक शब्द और फिर दूसरा, एक वाक्य और दूसरा वाक्य। लो अब एक नई कहानी। अब क्या हुआ? क्योंकि पुचकू के हाथ लग गई थी एक नई किताब। इस कहानी से आपने क्या सीखा और आपको क्या क्या जानने को मिला, ये आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। और ये कैसी लगी कहानी ये भी आप मुझे बताइए। धन्यवाद।